हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत एक और वीडियो में WIGGI VISA सर्विसेज की। आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हमने रिकंसिडरेशन अपने वीज़ा APPLICATION पे कैसे करना है। अगर आपकी रिसेंट रिफ्यूज़ल आई है और आपकी प्रोफाइल बहुत अच्छी है, लाइक आपकी एस टी एस में फ़ाइल है, तो आप रिकंसिडरेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका ई आई पी आई है फिर तो ये वीडियो आप सभी के लिए है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अ, सबसे पहले हमें जानना है कि रिकंसिडरेशन की ज़रूरत हमें कब होती है। जब हम वीज़ा APPLICATION फ़ाइल करते हैं तो उसके बाद हमारा अगर रिफ्यूज़ल आ जाता है तो हम रिकंसिडरेशन के लिए अपनी APPLICATION लगा सकते हैं। रिकंसिडरेशन के लिए सबसे पहली रिक्वायरमेंट है वो है हमें कि हमारी जो प्रोफाइल है वो एलिजिबल होनी चाहिए। आपका आईएल्स एटलीस्ट 6.586 हो, आपकी परसेंटेज हो 60 एंड एबव हो, आपका अगर वर्क प्रोफाइल है वो भी एक जेन्युइन होना चाहिए, तभी आप अपना रिकंसिडरेशन में डालें, अदरवाइज़ आप रिफाइल कर दें तो वो ज़्यादा बेटर है। तो इसमें हम दो टाइप्स में इसको डिस्कस करेंगे। फर्स्ट वन, जहाँ पे आपकी ई आई पी नहीं आई है, आपने सिर्फ फाइल लगाई और आपका रिफ्यूज़ल आ गया, तो उस केस में आपने जो सबसे पहले एक लेटर टाइप करनी है, जैसे आप एस ओ पी टाइप करते हैं वैसे ही एक लेटर ऑफ एक्सप्लेनेशन टाइप करनी है। लेटर ऑफ एक्सप्लेनेशन में हमने ये मेंशन करना है कि हमारी जो स्टडी है एग्जिस्टिंग स्टडी से कैसे लिंक करती है, हमारी फाइनेंशियल एबिलिटी क्या है और हमारा कोर्स को करने का पर्पस क्या है और हमारा कनाडा आने का पर्पस क्या है। ये चारों पॉइंट्स हमने उस लेटर में कंप्लीट करने हैं। मैं इसके बारे में एक अलग वीडियो बनाऊंगा कि अपनी रिकंसिडरेशन लेटर हमने कैसे लिखनी है। तो इसके साथ साथ हमने अपने प्रूफ्स भी लगाने हैं। अगर हो सके तो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन अपने एम्प्लॉयर की तरफ से या फिर अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी की तरफ से या फिर स्कूल की तरफ से भी हो सकता है। एक जो रेफरेंस, जॉब रेफरेंस लेटर, वो बहुत काम आ सकता है। जॉब रेफरेंस लेटर मतलब किसी कंपनी से या फिर आपकी अपनी कंपनी से कोई लेटर जिसमें ये लिखा रहेगा कि अगर आपकी ये पर्टिकुलर कोर्स में आपकी क्वालिफिकेशन है तो आपको यहाँ पे जॉब के अच्छे चांसेस है, या फिर आपको एक, अ, एग्जिस्टिंग जो आपकी जॉब प्रोफाइल है उससे एक, अ, प्रमोशन मिल जाएगा, तो तभी आप इस कोर्स को करें। तो एक लेटर अगर मिल जाता है तो ज़्यादा कन्विंसिंग रहेगा रिकंसिडरेशन में। और इसके साथ साथ अगर आपकी रिफ्यूज़ल आ गई है आफ्टर ए आई पी, जो कि बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, आपकी एक साल का कोर्स हो गया है, फ़ीस लग गई है, टाइम वेस्ट हो चुका है, आपने रात रात भर के क्लासेस लगाई है, तो वहाँ पे आपको सीधा सीधा जो आपकी लेटर है वो चेंज हो जाएगी। लेटर में आपने सीधा लिखना है कि आपके जो इंटेंशन है वो कनाडा आके पढ़ने के हैं, तभी आपने इंडिया से अपने जो स्टडीज़ हैं वो स्टार्ट की है। क्योंकि अगर सिर्फ सिर्फ वहाँ पे पहुँचना मकसद होता, कनाडा पहुँचना मकसद होता, तो शायद आप इंडिया से अपनी क्लासेस नहीं लगाते। तो इंडिया से क्लासेस लगाने का मकसद यही है कि आप जो कनाडा आने के लिए वो बिल्कुल जेन्युइन स्टूडेंट हो, तभी आपके जो पर्पज़ है कनाडा एंटर होने का वो सिर्फ एक एजुकेशन है। अगर आपका पर्पज़ वहाँ पे सिर्फ माइग्रेट होना होता तो आप अपनी स्टडी इंडिया से नहीं करते। इस तरह से एक लेटर तैयार कर सकते हो और इसके साथ साथ आप अटैच कर सकते हो अपने रिजल्ट्स, अपना एनरोलमेंट लेटर कॉलेज की तरफ से। अगर आपके रिजल्ट्स अच्छे हैं तो आप इस चीज़ से जस्टिफाई कर सकते हो कि आपका जो बैकग्राउंड है, एकेडमिक बैकग्राउंड, वो भी काफ़ी अच्छा है और आप रिकंसिडरेशन में डालिए। काफ़ी स्टूडेंट्स के वीज़ा रिकंसिडरेशन में आ जाते हैं, कोई इतना इशू नहीं है। तो एक बार आप अगर आपका रिफ्यूज़ल है रिकंसिडरेशन ज़रूर डालिए। अगर आपकी फ़ाइल अच्छी है, अच्छी मीन 61586 आईएल्स है, अच्छी आपकी जॉब प्रोफाइल है और आपका परसेंटेज भी अच्छी है।
आई होप आप सभी को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो इसी के साथ में इस वीडियो को एंड करते हैं। Will meet you soon in another video. Thank you so much.